हम किसान भाई कड़ी धूप में तपकर मेहनत करके फसल को उगाते, पर आवारा पशुओं, नीलगाय, जंगली सुअर और खरगोश हमारी फसल को नष्ट करके हमारी मेहनत को बर्बाद कर देते। इन आवारा पशुओं, जंगली सुअर, नीलगाय और खरगोश से हम हमारी फसल की सुरक्षा करने के लिए खेत में तारबंदी करते हैं। ज़्यादातर किसान भाई दो तरह की तारबंदी अपने खेतों में करते हैं। पहला barbed wire तार fencing, दूसरा chain link fencing सिस्टम। चूंकि किसी भी तरह की तारबंदी करने में हमारा खर्च बहुत ज़्यादा आता है, इसलिए खेत में तारबंदी करने के पूर्व ही हमें पता होना चाहिए कि हमें chain link fencing सिस्टम की ज़रूरत है या फिर हमें barbed wire fencing सिस्टम की ज़रूरत है। इस सवाल का जवाब आज हम आपको इस वीडियो में देंगे। हम इस वीडियो में मुख्यतः इन दो पॉइंट्स पर बात करेंगे। पहला, किन किसान भाइयों को barbed wire fencing सिस्टम लगवाना चाहिए और किन किसान भाइयों को chain link fencing सिस्टम अपने खेतों में लगवाना चाहिए। दूसरा, barbed wire fencing सिस्टम और chain link fencing सिस्टम, इन दोनों में हमारी कितनी लागत आती है, इस पर हम आपस में तुलना करेंगे और जानेंगे कि barbed wire fencing सिस्टम में हमारी ज़्यादा लागत आती है या फिर chain link fencing सिस्टम में। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को लाइक करें। हम आप सभी किसान भाइयों के लिए barbed wire fencing सिस्टम में कितनी लागत आती है और chain link fencing सिस्टम में कितनी लागत आती है, इस पर आपस में तुलना करने वाले। तो फटाफट से वीडियो को लाइक करके हमारे 1200 लाइक्स के टारगेट को कंप्लीट करें और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। सबसे पहले बात करते हैं कि किन किसान भाइयों को barbed wire fencing लगवाना चाहिए और किन किसान भाइयों को अपने खेत में chain link fencing सिस्टम लगवाना चाहिए। अगर आप सिर्फ आवारा पशुओं के अटैक से परेशान हैं और आप आवारा पशुओं से अपनी फसल की सुरक्षा करना चाहते हैं तो आप अपने खेत में barbed wire fencing सिस्टम करा सकते हैं। आपको chain link fencing सिस्टम कराने की कोई भी ज़रूरत नहीं। पर अगर आप आवारा पशुओं के साथ साथ नीलगाय, जंगली सुअर, खरगोश व कुत्तों के अटैक से भी अपनी फसल की सुरक्षा करना चाहते हैं तो आपको chain link fencing सिस्टम ही अपने खेत में लगवाना होगा, क्योंकि chain link fencing सिस्टम हमें आवारा पशुओं के साथ साथ नीलगाय, जंगली सुअर, खरगोश और कुत्तों से भी बचाता है। अब आपको यह समझ में आ गया होगा कि आपके लिए कौन सा fencing सिस्टम सही है। तो अब आते हैं हमारे दूसरे पॉइंट के ऊपर। Barbed wire fencing सिस्टम में हमारी कितनी लागत आती है और chain link fencing सिस्टम में हमारी कितनी लागत आती है, इनकी आपस में हम तुलना करते हैं।
इन दोनों तरह के fencing सिस्टम में हमारी कितनी लागत आती है, यह समझने के लिए हम एक उदाहरण लेते हैं। हम मान लेते हैं कि हमारे एक किसान भाई ये शाम, जिनके खेत की लंबाई पाँच फीट है व चौड़ाई 80 फीट, तो इनके खेत की कुल परिधि हुई 1248 फीट। श्याम भाई अपने खेत के चारों तरफ तारबंदी करवाना चाहते हैं, पर इनका कहना यह है कि पहले आप हमें बता दीजिए कि chain link fencing सिस्टम में कितनी लागत आएगी और barbed wire fencing सिस्टम में कितनी लागत आएगी, ताकि श्याम भाई यह निर्णय ले पाए कि इनके बजट के अनुसार कौन सा fencing सिस्टम सही है। श्याम भाई, आपका कितना भी बजट हो, पर आप अपने खेत में barbed wire fencing सिस्टम कराएं या फिर chain link fencing सिस्टम कराएं, पर आप एक बात का हमेशा ध्यान रखें कि आप barbed wire fencing सिस्टम में जो हमारा कांटा तार रहता है वह जीआई कोटिंग का ही ले, और जो हमारा chain link fencing सिस्टम जो हमारी जाली आती है वह भी आप जीआई कोटिंग की ही लें। इससे आपकी fencing की लाइफ काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है वह साथ ही साथ जंग लगने का खतरा भी समाप्त हो जाता है। तो श्याम भाई, अब से आप अपने खेत में चाहे barbed wire fencing सिस्टम कराएं या chain link fencing सिस्टम कराएं, आप जीआई कोटिंग कांटा तार व जाली ही लेना है। हम जो एंगल लेंगे वह आठ फीट लंबाई वाला लेंगे और जिसकी थिकनेस 2.5 mm रहेगी और चौड़ाई ढाई इंच रहेगी। और जो हमने एंगल लिया है यह भी जीआई कोटेड एंगल ही है। एंगल लेने के बाद हम अब सबसे पहले दोनों तरह के fencing सिस्टम में हमारी एंगल की कितनी लागत आएगी उसको निकालते हैं। Barbed wire fencing सिस्टम में हम दो एंगल के बीच की दूरी 15 फीट रख सकते हैं, क्योंकि हमने 8 फीट लंबे व 2.5 mm थिकनेस वाले एंगल का चुनाव किया है, इसलिए हम barbed wire fencing सिस्टम में दो एंगल के बीच की दूरी 15 फीट रख सकते हैं। हमारे खेत की परिधि थी 1248 फीट, वह हमने दो एंगल के बीच की दूरी 15 फीट रखी है। इस तरह हमें कुल एंगल लगेंगे चौरासी वह चारों कोनों के ऊपर हमें दो दो एंगल एक्स्ट्रा लगेंगे मजबूती के लिए, तो हमें कुल एंगल लगेंगे 90। आठ फीट ऊंचे व 2.5 mm थिकनेस वाले जीआई कोटेड के एक एंगल का रेट हमें छह सौ रुपये के आसपास मिलता है। हमें कुल बानवे एंगल लगेंगे तो हमारा खर्च आएगा पचपन हजार दो सौ रुपये। वहीं पर हम chain link fencing सिस्टम में दो एंगल के बीच की दूरी 12 फीट रखते हैं, तो हमें कुल एंगल लगेंगे 104। एक एंगल का रेट हमने लिया है छह सौ रुपये। इस तरह से 104 एंगल में हमारी लागत आएगी बासठ हजार चार सौ। यानी कि शाम भाई, अगर आप अपने खेत Barbed wire fencing system कराते तो जीआई एंगल की आपकी लागत आएगी पचपन हज़ार दो सौ रुपये। वहीं पर अगर आप chain link fencing सिस्टम कराते तो जीआई एंगल की आपकी लागत आएगी बासठ हज़ार चार सौ रुपये। अब हम देखते हैं कि barbed wire fencing सिस्टम में barbed wire की हमारी कितनी लागत आई। टाटा barbed wire का एक बंडल जिसका वजन 26 केजी रहता है और जिसमें हमें नौ सौ चौरासी फीट barbed wire मिलता है। इसके एक बंडल की लागत हमें इकतीस सौ रुपये के आसपास पड़ती है। हमारे खेत की परिधि थी 1248 फीट, हमें कुल 6240 फीट barbed wire लगेगा, क्योंकि हम barbed wire की पांच लाइन लेंगे। एक लाइन में हमें 1248 फीट लगेगा, तो हम 1248 फीट जब पाँच का गुणा करेंगे तो उसका आंकड़ा आएगा 6240। इस तरह से हमें कुल छः बंडल लगेंगे। एक बंडल हमें इकतीस सौ रुपये का पड़ा था, तो छः बंडल की हमारी लागत आएगी अठारह हजार छः सौ रुपये। वही chain link fencing सिस्टम में हमें कुल तेरह सौ फीट की जाली लगेगी, क्योंकि हमारे खेत की परिधि 1248 फीट। 100 फीट जाली के एक बंडल का वजन 35 किलो के आसपास रहता है, वह एक केजी हमें नब्बे रुपए के आसपास मिलता है। इस तरह हमारा 100 फीट लंबी chain link जाली का खर्च आएगा तीन हजार एक सौ पचास। हमें कुल ऐसे तेरह बंडल लगेंगे, तो हमारी कुल chain link fencing सिस्टम कराने में जाली का खर्च आएगा चालीस हजार नौ सौ पचास। तो श्याम भाई, अगर आप अपने खेत में barbed wire fencing सिस्टम लगाते तो इसमें आपकी barbed wire की लागत आएगी अठारह हजार छः सौ रुपये। वहीं chain link fencing सिस्टम लगाते तो आपकी जाली की लागत आएगी चालीस हजार नौ सौ पचास। Barbed wire fencing सिस्टम में हमारा जीआई वायर का खर्च आएगा तीन सौ रुपये। वहीं chain link fencing सिस्टम हमारा जीआई वायर का खर्च आएगा अठारह सौ। एंगल को जमीन में गाड़ने के लिए हमें रोड़ी, डस्ट, सीमेंट व लेबर लगेगा, जिसका हमारा खर्च आएगा पाँच हजार रुपये। यह खर्च दोनों तरह के fencing सिस्टम में पाँच हजार के आसपास ही आएगा। barbed wire fencing सिस्टम में यह खर्च थोड़ा सा कम आएगा और chain link fencing सिस्टम में यह खर्च थोड़ा सा ज़्यादा आएगा, पर हम अभी दोनों का खर्च पाँच हजार रुपये ही लेते। Chain link fencing सिस्टम में जाली खिंचवाने के लिए हमें कॉन्ट्रैक्टर और एक्सपर्ट की ज़रूरत लगेगी, जिसका हमारा खर्च आएगा दस हजार रुपये। वहीं barbed wire fencing सिस्टम में आप barbed wire लेबर की सहायता से बड़ी आसानी से लगा सकते हैं, तो इसका हमारा खर्च आएगा तीन हजार रुपये। इस तरह से श्याम भाई, अगर आप अपने खेत में barbed wire fencing सिस्टम कराते तो आपकी लागत आएगी बयासी हजार सौ रुपये। वहीं अगर आप अपने खेत में chain link fencing सिस्टम कराते तो आपकी लागत आएगी एक लाख बीस हजार एक सौ अस्सी रुपये। यानी कि कुल मिलाकर chain link fencing सिस्टम में हमारी लागत barbed wire fencing सिस्टम से ज़्यादा आती।
अब जो भी किसान भाई इस वीडियो को अंत तक देख रहे हैं तो आप सभी किसान भाइयों के लिए अब मैं एक ऐसा तरीका बताता हूँ कि आप खुद अपने खेत की परिधि निकाल कर अपने खेत में barbed wire fencing सिस्टम में कितनी लागत आएगी और chain link fencing सिस्टम में कितनी लागत आएगी, यह घर बैठे निकाल सकते हैं। आप सबसे पहले अपने खेत चार कोनों में से किसी एक कोने पर जाए, एक कोने से दूसरे कोने की लंबाई निकालें, दूसरे कोने से तीसरे कोने की लंबाई निकालें, तीसरे कोने से चौथे कोने की लंबाई निकालें और फिर चौथे कोने से पहले कोने की लंबाई निकालें और इन चारों को आपस में जोड़। अब जो यह आंकड़ा आपको मिला है यह आपके खेत की परिधि। परिधि निकालने के बाद आप बड़ी आसानी से अपने खेत में barbed wire fencing सिस्टम और chain link fencing सिस्टम कितनी लागत आएगी यह बड़ी आसानी से निकाल सकते हैं, क्योंकि हमने आपको बताया है कि एक एंगल का कितना रेट, तो आपके जितने भी एंगल लगेंगे उसमें आप एक एंगल का मल्टीप्लाई करके निकाल सकते हैं कि एंगल में कितनी लागत आएगी, आपको कितने barbed wire के बंडल लगेंगे। तो हमने एक बंडल का आपको रेट बताया, तो आपको जितने भी बंडल लगेंगे उसका गुणा करके आप barbed wire में आने वाली लागत लगा सकते हैं। कितनी आपको chain link fencing सिस्टम में जाली लगेगी, इसमें भी हमने आपको 100 फीट की जाली का रेट बताया, तो उसका भी आप गुणा करके chain link fencing सिस्टम में कितनी जाली लगेगी उसकी भी लागत निकाल दो। यानी कि आप इस वीडियो को देखकर barbed wire fencing सिस्टम में आने वाली लागत को निकाल सकते हैं और chain link fencing सिस्टम में आने वाली लागत को निकाल सकते हैं। इस तरह से अगर आप इस वीडियो में दी गई जानकारी कहीं से भी महत्वपूर्ण लगी तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर हमारे 1200 लाइक्स के टारगेट को कंप्लीट। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। धन्यवाद किसान भाइयों, जय जवान।